देखिए, आज हम एक गाय को देखने आए हैं। ये जो स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, इसको हम देखने आए। ये देखिए, इसको क्या बीमारी है, क्या समस्या है, ये सारी जानकारी हम सबसे पहले इसकी हिस्ट्री लेंगे पशुपालक से, उसके बाद इसका डायग्नोसिस करेंगे, टेम्परेचर लेंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसको क्या समस्या है और हमें इसका क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। सबसे पहले हम पशु की हिस्ट्री लेंगे, उसके बाद पशु के देखिए तापमान चेक कर रहे हैं हम। तापमान चेक करने के बाद हमें पता चल जाएगा इसको कौन सी समस्या है। ये सारी सब जानकारी मिलने के बाद हम क्या करेंगे, इसका ट्रीटमेंट करेंगे। ट्रीटमेंट हमें क्या करना चाहिए, ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा ले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। देखिए, ये जो पशु है, इसकी गाय है, इसकी हम हिस्ट्री ले रहे हैं। उसको देखो, हिस्ट्री लेने के बाद हमें पता चलेगा कि इसको क्या समस्या है। ये देखिए, इसका हमने टेम्परेचर चेक किया है, टेम्परेचर बढ़ा हुआ आया है, 105 डिग्री आया है, मतलब इसको बुखार है। तो हम इसमें बुखार का ट्रीटमेंट करेंगे। सबसे पहले हमने आपको सीपीएम इंजेक्शन बताया है, इसके बाद हम इंड्रोफ्लॉक्सासिन, ये देखिए टेन परसेंट का आता है फ्लोक्सोडिन एमएसडी कंपनी का। दूसरा हम ये लगाएंगे एंटीबायोटिक रूप में। ये देखिए, बुखार उतारने के लिए मेलोनेक्स प्लस मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल, ये देखिए इसमें मेलोक्सिकम पाँच एम जी होता है और पैरासीटामोल एक सौ पचास एम जी होता है। इसके बाद देखिए इसमें बेंजिल अल्कोहल और लाइग्नोकेन भी एक एक परसेंट होते हैं। इसमें लाइग्नोकेन होने के कारण ये किसी भी प्रकार का पशुओं को इरिटेशन नहीं होने देता है और गर्दन पे किसी भी प्रकार की जलन नहीं होती है इसको लगाने से। तो इसका यही फ़ायदा है कि इसमें लाइग्नोकेन होने के कारण ये खास है और बहुत बढ़िया है। इसके बाद देखिए हम बी बेलामिल इंजेक्शन आता है, B complex liver extract with vitamin B twelve, इन तीनों का कॉम्बिनेशन रहता है। ये हम पशुओं की भूख खोलने के लिए और लीवर को सुचारू रूप से चलाने के लिए हम ये इंजेक्शन लगाएंगे। ये देखिए, सबसे पहले हम आपको सीपीएम भर के बता रहे हैं। सीपीएम हम इसमें दस एम एल ले रहे हैं। ये देखिए, सीपीएम हमने दस एम एल भरा है। उसके बाद हम दूसरा इंजेक्शन मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल ले रहे हैं। ये देखिए, मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल हम इसमें पंद्रह एम एल लेंगे। ये देखिए, पहला इंजेक्शन हमने सीपीएम लिया है दस एम एल, जो कि हम इंट्रामस्कुलर लगाएंगे, और दूसरा हम मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल लगाएंगे। ये देखिए, पशुओं को हम, ये देखिए गाय का क्या चमड़ी पतली रहती है, इसलिए हम बिल्कुल आराम से लगाएंगे और इंट्रामस्कुलर लगाएंगे ten M L C P M. ये देखिए, सबसे पहले हम ten M L C P M लगा रहे हैं, I am root से लगाना है। ये देखिए, बिल्कुल हल्के हाथ से लगाना है और बिल्कुल मालिश करना है। दूसरा हम मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल ले रहे हैं। ये देखिए, गाय की चमड़ी हल्की होती है, मुलायम होती है और जो गर्दन रहती है इसमें मांस भी कम रहता है। हमें बिल्कुल आराम से लगाना है, ना कोई जल्दबाजी करना है। ये देखिए, दूसरा इंजेक्शन मेलोक्सिकेम पैरासीटामोल, ये भी हम इंट्रामस्कुलर दिया है। ये देखिए, बिल्कुल आराम से लगाएंगे और किसी भी प्रकार के हम जल्दबाजी नहीं करेंगे। ये देखिए, और इसके बाद हम सिरिंज को हमें ये ध्यान रखना है, जब भी हम इंजेक्शन लगाते हैं हमें सिरिंज को अच्छी तरह धो लेना है, अच्छे पानी से धोना है, उसके बाद ही हम दूसरे इंजेक्शन भरेंगे। कभी-कभी क्या होता है, यदि हम उसी सिरिंज में भरते हैं इंजेक्शन तो इंजेक्शन क्या है कि कभी-कभी फट जाता है, कलर चेंज हो जाता है, इसलिए सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, तीसरा इंजेक्शन हम फ्लोक्सोडिन, जो कि एनरोफ्लॉक्सासिन है, एंटीबायोटिक है, हम एंटीबायोटिक इसमें पंद्रह एम एल लगा रहे हैं। इसके बाद हम चौथा इंजेक्शन लेंगे Belamyl B complex with liver extract और विटामिन बी ट्वेल्व का आता है। ये देखिए, हम बेलामिल लगा रहे हैं इसको टेन एम एल, ये भी हम इंट्रामस्कुलर रूट से लगा रहे हैं पशुओं की भूख खोलने के लिए और लीवर को सुचारू चलाने लगे। ये देखिए, इसको भी हमने I am root से लगाया है। और चौथा इंजेक्शन हम देखिए एंटीबायोटिक लगा रहे हैं, ये भी हम पंद्रह M L I M route से लगा रहे हैं। देखिए, बिल्कुल आराम से लगा रहे हैं और न जल्दबाजी कर रहे हैं। यदि हम सारा ट्रीटमेंट कर देते हैं तो पशु बिल्कुल ठीक हो जाएगा और टेम्परेचर भी कम हो जाएगा, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा इसी ट्रीटमेंट में। धन्यवाद।